तो डियर स्टुडेंट्स तूडे वी आ गोइंग तू लर्न पॉफिट लॉस चैप्टर प्रैक्टिस सेट थर्टीडू ओके तो लेट सी यह पूशन नमबर वन स्रॉम होल सेलर संतोस बाउड 400 एक्स रूपीज 1500 मतलब होल सेलर से संतोस ने कितने अंडे खरीद है 400 एंडे कितने रुपे का 1500 के और उसमें उसका जो है ट्रांसपोर्ड में कितने रुपे खर्च हुए spend 300 on transport मतलब जो 400 एंडे खरीदा था 1500 रुपे के उसमें उसका गारी भाड़ा लगा है कितना 300 रुपीज और 50 एक्स जो है क्या हो गए fell down and broke उसमें से गिर कर तूट गए तो 400 एंडे थे उसमें से 50 एंडे तूट गए मतलब गिर के तूटे तो लौस हो गया he sold the rest at rupees 5 एच मतलब एक अंडे का कितना दाम है प्राइज है 5 रुपीज so he did make profit or loss how much मतलब उसका profit होगा या loss होगा वह हमें find out करना है तो आप लोगों को जैसे कि हम यहां पर देख रहे हैं कि यहां पर उसके अंडे कितने फुट है 50 अंडे 400 में से ठीक है तो actual cost price actual cost price कितना होगा actual cost price cost price plus यह जो cost price है 400x का plus transport का price तो transport कितना खर्च हुआ ओवर हैड 300 रुपया तो यहां पर डेटा पुट करते हैं 400x के कितने थे cost price 1500 रुपया प्लस ओवर हैड 300 रुपीस ट्रांस्पोर्ट के लगे तो कितना हो गया 1500, 300, 800 रुपीस देखिए फ्रेंड्स अभी जैसा कि आप कोई भी product खरीद तो for example आपने mobile खरीदा कहां से मनिश मार्कीट या बंबई से तो 10,000 का phone है तो 10,000 का phone है उसमें आपका गाड़ी भाड़ा कितना खर्च हुआ 200 रुपया तो आप अगर किसी को बेचोगे वह phone दस हज़ार का तो आप दस हज़ार को तो नहीं भी बेचोगे कि कि आपका भाड़ा भी खर्च हुआ तो आप कितने का भृच छोके 10C200 उसी था जब होलसेलर से संटोस अंटे खरिद रहे 15 उत तो इसका बाड़ा कितना लग रहाए 300 का फस्सका बाड़ा कितने बचे गार बेचना है तो किसी को रिटेलर को अठ्रासो रुपे का, ओके, तो ये था एक्जाम्पल, अभी यहां पर पचास अंडे उसके गिर गए, गिर कर तूड गए, तो कितने अंडे में से गिर है, चारसो अंडे में से पचास अंडे गिर गए, तो बचे कितने, साड़े तीन सो, समझे, कितना, तो एक्स कितने एक्स बचे चार सु अंडे में से पचास अंडे गिरे तो साड़े तीन सु अंडे गिर बचे जैसे कि चार सु अंडे खरीदा तो उसमें से पचास अंडे गिर गए तो कितने बचे साड़े तीन सो ओके तो सेलिंग प्राइस selling price of each egg देखिए selling price of each egg selling price of each egg कितने का है एक अंडे कितने का है 5 रुपीस कितने का है 5 रुपीस का तो selling price of साड़े 300 अंडे का कितना होगा अगर साड़े 300 अंडे का selling price एक अंडे का 5 रुपा है तो साड़े 300 अंडे का कितना होगा 350 into 5 रुपीस है ना तो अगर आप मल्टिप्लाइ करोगे तो 5 5 25 केरी 2 5 3 15 प्लस 2 17 और 0 का 0 समझें अगर आप नहीं इसमें ऐसा अगर डिफिकल्ड लग रहा है तो क्या करिए साड़े 300 मल्टिप्लाइब भाइज जरो फाइज फाइज त्वेंटी फाइज तू कैरी 5 3 15 प्लस 2 17 तो 17 50 कितने अंडे का हुआ साड़े 300 अंडे का तो सिंस आपका एक्शल क्राइज कोस्ट प्राइस कितना था एक्शल 18 रुप्या तो कोस्ट प्राइस जो है किस से जादा है किस से सेलिंग प्राइस है है न तो हैंस इट इस लॉस क्यों लॉस हुआ क्यों कि आपने खरीदा कितने गाता 1800 और आप बेच कितने में रहे हो सतरा सो पचास उरुपया, क्यों बेच रहों सतरा सो पचास, because आपके 50 अंडे जो है, फुड़ गए, तो कितने बचाए आपका, सतरा सो पचास, अठरा सो में से सतरा सो पचास, तो selling price आपका greater है, cost price आपका जादा है, selling price है, जब कभी भी आपका cost price जादा होता है selling price से तो आपका क्या होता है loss क्यों? loss अगर अगर आप for example यह मैं pen खरीदा हूँ 10 उर्पे का और मैं बेच रहा हूँ 5 उर्पे में तो मैंने खरीदा कितने में था 10 उर्पे में तो मेरा loss कितना हुआ? loss कितना हो वह 5 रुपा है मतलब cost price मेरा कितना था 10 रुपीज और selling price मेरा 5 रुपीज था तो उसी तरह cost price उसका कितना था 1800 जैसे कि cost price 1800 था और 1800 greater एकिस के 1750 गे therefore it is loss समझे तो अगर अगर मुझे profit और loss लिकाना है तो क्या आएगा cost price कितना 1800 minus 1750 तो कितना बचा 50 रुपीज तो loss कितनी का हो रहा है आपका loss हुआ CP minus SP तो CP minus SP कितना हुआ 50 रुपीज का तो hence the Santos made loss of रुपीज 50 रुपीज ओके समझ गया है और वापस से आप लोग को एक बार बता देता हूँ अब wholesaler से Santos ने 400 रुपीज खरीदे थे 1500 रुपीज में उसमें से उसने 300 रुपीज गाड़ी भड़ा लगा तो टोटल हो गया जो भी जितने भी नमबर ऑफ अंडेस बचे कितने बचे साड़े दिन सो अब यहां पर देखिए यह जो तुम्हारा selling price है और यह जो तुम्हारा cost price है cost price 800 रुपीज बढ़ा कौन सा है आपका पांच उपय लॉस उसी तरह यहां पर क्या हो रहा है पचास अंडे तूटने की वज़े से उच्छा 50 उपय क्या हो रहा है लॉस डैरफ़ोर सीपी मैनस एशबी तो यहां पर सीपी था 18-100 यहां पर एस पी था आपका सतरा सो पचास तो कितने का बच्चा पचास रुपीस का आपका क्या हुआ है लॉस ठीक है तो स्टुडेंट्स अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया हुआ तो लाइक सेंड कमेंट कीजिए और आपके दोस्तों में शेर कीजिए थैंक्यू सो मच